आज की इस वीडियो में हम देखने वाले हैं complete analysis आपकी RRBJ exam का जैसर कि आप सभी को पता है आज आपका बहला exam था ठीके तो यहाँ पे किस प्रकार का आपका paper आया है और कौन-कौन से प्रशने आप से पूछे गए हैं इस exam में यहाँ पे complete analysis में देने वाला हूँ with answer के साथ तो आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इस वीडियो को ज़्यादा लाइक करें अपने दोस्तों के साथ share करना मत भूलेगा और अगर आप चैनल पे नए हैं तो आज ही चैनल को subscribe कर लें जिससे की आने वाली हर एक वीडियो की information आपको टाइम बे मिलती रहे तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो देखिए दोस्तों यहाँ पे जो प्रशन आपसे पूछे गए हैं वो हैं आपके सामने atomic number of uranium uranium का atomic number कितना होता है तो इसका right answer होगा दोस्तों 92 इसका atomic number होता है second है आपका pH value of blood यानि कि रक्त का pH मान कितना होता है यह प्रशन आपसे पूछा गया था तो इसका right answer होगा आपका 7.4 यहाँ पे पूछा है अगला प्रशन largest gland of human body तो इसका right answer होगा दोस्तों आपका liver अगला प्रशन आता है atomic number of calcium यानि कि calcium का atomic number कितना होता है तो इसका atomic number होता है 20 largest cell of human body मानव शरीर में सबसे लंबी cell कौन सी होती है तो इसका right answer होगा आपका neuron जिसे largest cell of human body कहा जाता है अगला प्रशन यहाँ से आपका metal से पूछा गया है heaviest metal यहाँ पे कौन सी होगी तो osmium आपको द्यान अखना है osmium सबसे heaviest metal होती है अगर options में आपके osmium नहीं दिया है तो वहाँ पे आपको platinum दिया होगा तो इसका answer आपको platinum करके आना है दोस्तो अगले प्रशनों की और चलते हैं अगला प्रशन है unit of light intensity यानि की physics है यहाँ पे जो प्रशनों पूछे गए हैं वो हैं आपके पास unit of light intensity बताना है तो इसका right answer होगा candila को कहा जाता है unit of light intensity अगला प्रशन है full form of sonar sonar की full form क्या होती है इसका answer तो हर एक बच्चे को बता होगा sound navigation ranging इसकी full form होती है अगला प्रशन यहाँ पे एक और unit से पूछा गया है कि sound intensity की unit क्या होती है तो इसका right answer होगा what upon meter square इसकी sound intensity की unit होती है अगला प्रशन है frequency of sound sound की frequency कितनी होती है तो इसका right answer है 22-20,000 hertz होती है frequency of sound अगला प्रशन यहाँ पे जो आपका math section से पूछा गया है वो है LCM, HCF के उपर तो देखिए LCM आपको दिया गया है 440 और HCF दिया है आपको 22 यहाँ पे आपको निकालना है number of co-primes pair यानि कि सहर अबाज्जी यूग में कितने होंगे तो इसका जब आप 5 से निकालेंगे तो यहाँ पे right answer होगा इसका दो सहर अपाज्जी होंगे अगला प्रशना आता है आपके सामने एक किसी टंकी को 10 गंटे में बढ़ सकता है और B उसी टंकी को 12 गंटे में बढ़ सकता है तो दोनों एक साथ मिलके इस टंकी को कितने गंटे में बढ़ेंगे तो इसका answer आप सभी बता सकते हैं दोस्तों बहुत ही simple सा कुछिन पूछा किया है यहाँ पे अगला प्रशना आपका आता है GK section से यानि कि Capital of Norway क्या है तो इसका answer होगा ओस लोग को कहा जाता है Capital of Norway World Cup जो की होने वाले हैं 2023 में वो कहां पे योजित किये जाएंगे तो यह होंगे आपके इंडिया के अंदर दोस्तों अगला प्रशने है यहाँ पे full form of ECG ठीक है तो ECG की full form होती है दोस्तों electrocardiography अगला प्रशने है आपका GST की उपर कि GST की full form क्या है इसका answer दोस्तों आप सभी को पता होगा कि full form of GST होती है goods and service tax अगला प्रशने यहाँ पे पूछा गया है CEO के बार में पूछा है जहाँ पे आपको Nokia और Google के CEO का नाम बताना है तो Nokia की बात की जाए तो इनकी CEO का नाम है राजीव सूरी और Google का CEO का नाम है सुन्दर पिचाई अगला प्रशने है जेल अलिता की पार्टी का नाम क्या है तो इनकी पार्टी का नाम है AIA DMK Most Electronegative Element यहाँ आपसे पूछा गया था Most Electronegative Element होता है Flourine साथी साथ दोस्तों मैं यहाँ पे आपसे कहना चाहूँगा प्रियोडिक टेबल की आपको Trends हमेशा दिखके जाने है जो Trends होते हैं कि अगर आप Groups में Up to Down आएंगे नीचे की तरफ आएंगे तो यहाँ पे आपका जो Electronegativity है वो आपकी कम होगी या ज़्यादा होगी ठीक है इस प्रकार के जो भी प्रशनों होते हैं वो आपको ध्यान रखके जाने है क्योंकि यहाँ से प्रशनों आपके ज़रूर बनेंगे आगे भी अगला प्रशनों आपके सामने जो पूछा गया था Green Color in Fireworks जो आपके पठाके होते हैं उनमें जो हरा रंग होता है वो किसके वज़े से होता है तो उसका राइट अंसर होगा Bayrium यहीं पर अगर आपसे Red Color के बारे में पूछा जाता तो उसका राइट अंसर होता Strontium अगला प्रशने जो यहाँ पर पूछा गया था वो है आपके Washing Soda और Baking Soda से ठीके दोनों ही प्रशने आपके यहाँ एक्जाम में देखने को मिले हैं तो यहाँ पर जो Chemical Formula होता है Washing Soda का वो है आपका Na2CO3 और अगर Baking Soda की बात की जाए तो इसका Chemical Formula होता है NaHCO3 तो दोस्तों यह कुछ प्रशने थे जो कि आज आपकी Shift 1 में पूछे गए हैं तो एक Complete Analysis आपको कैसा लगा है आप मुझे कमेंट करके बताना मत भूलिएगा अगर आप चाते हैं आगे भी मैं ऐसे ही Analysis आपकी आज़ाई बेजे एक्जाम से रेटेड लाता रहूं तो चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और नोटिफिकेशन के बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा जिससे की आने वाली हैर एक वीडियो की इंफोर्मेशन आपको टाइम पे मिलती रहे तो मिलते हैं एक नए वीडियो में तब तक के लिए वे नाइस टे और तक के लिए वीडियो